हेलो फ्रेंड्स, अभी video lecture series for diploma courses में आपका स्वागत है। अभी इस वीडियो में हम Moment of Inertia का numerical करेंगे, ठीक है। जड़त्व आघूर्ण का जो numerical है वो आप लोगों को इसमें सॉल्व करना है। ओके, चलो, ये लेक्चर मेरे द्वारा यानी Kamlesh Gupta के द्वारा डिलीवर किया जा रहा है। तो ये है हमारा numerical, ये मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किया हुआ है, ठीक है। तो उसको आप निकाल लो फाइल को। अब देखिए, सबसे पहले इसमें क्या करना है, एक Moment of Inertia निकालना है composite section का। तो composite section का मतलब क्या होता है? composite section का मतलब है कि पिछले numerical में हमने सिर्फ एक रेक्टेंगल को सॉल्व किया था, क्लियर है। लेकिन यहाँ पे तीन रेक्टेंगल है, वन, टू और थ्री। तो अब इन तीन रेक्टेंगल का composite Moment of Inertia निकालना है, क्लियर है। तो जब भी Moment of Inertia निकालना हो तो उसमें सबसे पहले हमको ये डिफाइन करना होगा कि किस एक्सिस के अबाउट निकालना है, है ना। Moment of Inertia यानी कि जो घूमता है, कोई बॉडी किसी एक्सिस के अबाउट, अ, रोटेट करती है तो उस एक्सिस के अबाउट निकालना है। तो जब भी अगर हमारी एक्सिस चेंज हो जाएगी तो Moment of Inertia change हो जाएगा, है ना। जैसे अगर मान लीजिए ये हमारी एक्सिस है, ठीक है, अगर ये एक्सिस है तो Moment of Inertia अलग आएगा, ये एक्सिस है तो Moment of Inertia अलग आएगा, ये एक्सिस है तो Moment of Inertia अलग आएगा, है ना। उसी प्रकार से अगर इस एक्सिस के अबाउट निकाल रहे हैं तो Moment of Inertia अलग आएगा, मतलब ये बॉडी कैसी रोटेट कर रही है, यहाँ से रोटेट करेगी, क्लियर है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले एक क्या मान लेंगे, एक्सिस। तो क्योंकि एक सिमेट्रिकल सेक्शन है, सिमेट्रिकल यानी कि अगर मैं एक लाइन यहाँ से खींच दूँ, है ना, तो इसके दोनों तरफ क्या हो रहा है, देखो दोनों तरफ क्या हो रहा है, यहाँ पे और यहाँ पे दोनों तरफ बराबर है, है ना। तो अब क्या करना है हमको इस केस में, इस केस में क्या करेंगे कि इसका जो सेंट्रॉइड आएगा वो हमको पता है कहाँ आएगा, इस एक्सिस के ऊपर आएगा, क्योंकि यहाँ से और यहाँ से दोनों तरफ वजन बराबर है। उसी प्रकार से अगर मैं एक लाइन यहाँ पे खींचने की कोशिश करूँ, है ना, सेंटर में, तो अब यहाँ पे सेंट्रॉइड नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये छोटा वाला ट्रायंगल है, यहाँ पे ये बड़ा ट्रायंगल है, ये बड़ा रेक्टेंगल है, तो एरिया यहाँ पे ज़्यादा है, इसलिए हमारा सेंट्रॉइड जो है, क्योंकि नीचे की तरफ ज़्यादा एरिया है, इसलिए हमारा सेंट्रॉइड थोड़ा सा कहाँ आ जाएगा, नीचे की तरफ खिसक जाएगा, क्लियर है। तो अब वो उसकी वैल्यू क्या आएगी, वो वैल्यू हमको निकालना है, है ना। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले एक्सिस मानना स्टार्ट करते हैं। पहली एक्सिस ले लेते हैं हम इसकी सेंटर पे, ठीक है।
थोड़ा इसको सेंटर पे लेना पड़ेगा। दूसरी एक्सिस हम कहाँ ले? दूसरी एक्सिस ले लेते हैं हम यहाँ पे, इसके बॉटम पे, ठीक। इसको बोल दिया हमने, इस एक्सिस को बोल दिया वाई, इस एक्सिस को बोल दिया एक्स, ठीक है। चलो तो अब क्वेश्चन को अपन सॉल्व करने का स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहले कंपोजिट सेक्शन लिया, ठीक है। अब उसमें हमको पता है कि moment of inertia अगर मुझे इसके अबाउट निकालना है, कौन सी एक्सिस के अबाउट निकालना है, वाई एक्सिस के अबाउट, यहाँ पे। तो सिंपल है क्योंकि तीनों सेंट्रॉइड हैं, ये, ये और ये, तीनों की जो सेंट्रॉइडल एक्सिस है वो एक ही लाइन पे आ रही है। अगर मैं सिर्फ इस रेक्टेंगल की बात करूं, है ना, तो इसकी वाई एक्सिस भी इसी एक्सिस पे आएगी, इस वाले की भी बात करूंगा तो वो भी इसी पे आएगी, और इसकी बात करूंगा वो भी इसी पे आएगी। इसलिए तीनों एक्सिस कोइंसाइड कर रही है, इसलिए इनका जो आई वाई जो कंपोजिट सेक्शन का बनेगा वो क्या हो जाएगा, आई वाई वन का, आई वाई टू का और आई वाई थ्री का। क्लियर है? ओके, अब आते हैं नेक्स्ट, ये वाली एक्सिस हमने पकड़ ली। इस एक्सिस को मैंने क्या बोल दिया, वन वन, ठीक है। इस एक्सिस के अबाउट मेरे को moment of inertia निकालना है। किस किस का निकालना है? सबसे पहले इसका निकालना है, फिर इसका निकालना है और फिर इसका निकालना है। अब प्रॉब्लम क्या है कि जो moment of inertia निकलेगा सबसे पहले इस ट्रायंगल का, कौन से ट्रायंगल का, ये रेक्टेंगल का। अगर मान लो मैं इसका निकाल रहा हूँ तो यहाँ देखो ये मैंने लाइन खींची, तो इस एक्सिस के अबाउट मेरे को moment of inertia मिल जाएगा, है ना। इसको मैंने कह दिया वन, लेकिन मुझे किस एक्सिस के अबाउट चाहिए, इस एक्सिस के अबाउट, ये वाले एक्सिस के अबाउट चाहिए, है ना। तो मुझे यहाँ पे कौन सी थ्योरम लगाना पड़ेगी, मुझे यहाँ पे लगाना पड़ेगी पैरेलल एक्सिस थ्योरम। कौन सी थ्योरम? Parallel axis theorem. तो मुझे तीन बार पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगाना पड़ेगी, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे, ठीक है ना। तो मैंने क्या किया, तो जो मेरा काम करने का तरीका रहेगा वो ये रहेगा, पहले मैं सिंपल सेंट्रोइडल एक्सिस के ऊपर moment of inertia निकाल लूँ, इसके अबाउट, इसके अबाउट और इसके अबाउट, ठीक। इसको कह दिया मैंने I one, इसको कह दिया आई टू, इसको कह दिया I three. अब इन तीनों को मैं प्लस नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मुझे तो इस एक्सिस के अबाउट चाहिए, ये वाली। तो अब यहाँ पे मुझे लगाना पड़ेगी parallel axis theorem. Parallel axis theorem मैंने क्या बोली थी कि अगर हमें सेंट्रोइडल एक्सिस के अबाउट Moment of Inertia पता है, ठीक है, और हमें किसी दूसरी पैरेलल एक्सिस, कोई दूसरी पैरेलल एक्सिस जा रही है उसके अबाउट Moment of Inertia पता करना है, है ना, तो उसमें क्या जोड़ देते हैं, एरिया मल्टीप्लाइड बाय जो उन एक्सिस के बीच की डिस्टेंस है उसका स्क्वायर। ठीक है, मैं एक बार दिखा देता हूँ, यहाँ पे है, ये देखो, ये मैंने बताया था, ये रहा। अगर मुझे सेंट्रोइडल एक्सिस के बीच पता है, ये हमारी सेंट्रोइडल एक्सिस है, और मुझे इस एक्सिस के अबाउट निकालना है, आई ए बी पता करना है, तो आई ए बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, जो सेंट्रोइडल एक्सिस के अबाउट Moment of Inertia है जो मैं निकाल रहा हूँ उसमें प्लस करना है किसका, इसका एरिया, और उसमें मल्टीप्लाई करना है वाई बार का स्क्वायर। ये हमारी थी पैरेलल एक्सिस थ्योरम। तो पैरेलल एक्सिस थ्योरम मेरे को अब यहाँ पे तीन बार लगाना पड़ेगी। क्यों? क्योंकि अब यहाँ पे तीन बार हमारे पास में रेक्टेंगल आ रहे हैं। क्लियर है? कौन कौन सा रेक्टेंगल है, इनको हमने नामकरण कर दिया। सबसे पहले नामकरण संस्कार करेंगे तो उसमें सबसे पहला कौन सा होगा, A B C D, A B C D, इसको मैंने कह दिया वन। ठीक है, इसका एरिया मैंने बोल दिया ए वन, है ना, ये जो एरिया है इसको मैंने क्या कह दिया, ए वन। और जो डिस्टेंस है वाई, ये कहाँ से डिस्टेंस है, इसकी जो सेंट्रोइडल एक्सिस है ये, ये डिस्टेंस देखो मैंने ये लिखा हुआ है, अच्छा ये उल्टा लिख दिया यहाँ पे, ये डिस्टेंस है वाई वन, है ना, ये इसको ज़रा सही कर लेना, ये वाई वन नहीं है, ये वाई थ्री है, वाई टू है और ये वाई वन है। ठीक है, उसी हिसाब से ये हो गया एक। अब दूसरा E F G H, E F G H, ये मेरा दूसरा रेक्टेंगल है जो कि ये खड़ा है, है ना। अब इसकी जो सेंट्रोइडल एक्सिस है वो ये जा रही है, इसके, इससे हमारी इस एक्सिस की डिस्टेंस कितनी है, वाई टू, वाई टू, और इसका एरिया कितना हो गया, ए टू। उसी प्रकार से तीसरा एम, यहाँ से जे के एल एम, है ना, जे के एल एम, इसको मैंने कह दिया तीसरा। तीसरे का जो एरिया है ये हो गया ए थ्री, और ये जो सेंट्रोइडल एक्सिस है इससे इसकी डिस्टेंस हो गई वाई थ्री, ये वाई थ्री कर लेना। क्लियर है? ओके, तो अब हम जाते हैं नीचे। अब हमने क्या करा, ये देखो एक ऐसी टेबल बनाना है सिंपल सी। ये टेबल बनाने से क्या फ़ायदा होगा कि हमारा काम बहुत स्पीडली हो जाएगा। सबसे पहले मैंने लिखा टेबल में कंपोनेंट, तीन कंपोनेंट है A B C D, E F G H, J K L M. इनका एरिया लिख लिया। एरिया क्या होगा, कंपोनेंट वन का एरिया ए वन, क्या है ए वन, ये ए वन की वैल्यू कितनी आएगी? लेंथ इंटू विड्थ। लेंथ कितनी है? हंड्रेड। विड्थ कितनी है? ट्वेंटी। तो वैल्यू कितनी आ जाएगी? टू थाउजेंड मिलीमीटर स्क्वायर। ये मेरी वैल्यू आ जाएगी ए वन की। ए टू की वैल्यू कितनी आएगी? ये डिस्टेंस कितनी है? हंड्रेड और ट्वेंटी। तो ए टू की वैल्यू भी आ जाएगी टू थाउजेंड मिलीमीटर स्क्वायर। इसी हिसाब से ए थ्री की वैल्यू कितनी आएगी? ये टू हंड्रेड है और ये ट्वेंटी है, तो कितना आ जाएगा? फोर ज़ीरो एक दो तीन, एक दो तीन मिलीमीटर स्क्वायर। अब ये सारी वैल्यूज़ मैंने कहाँ लिख दी? ये वैल्यूज़ लिख दी मैंने यहाँ पे। देखो ए वन की वैल्यू, ये ए टू की वैल्यू और ये ए थ्री की वैल्यू। क्लियर? फिर मैंने क्या करा, अब इसकी जो सेंट्रोइडल डिस्टेंस है वन वन से, वन वन कौन सी एक्सिस है? वन वन एक्सिस है हमारी ये वाली। यहाँ से मैंने तीनों की डिस्टेंस लिख दी। क्लियर? जैसे ये हमारी एक्सिस है वन वन, ये हमारी इस एक्सिस के अबाउट निकालना है, moment of inertia इसके अबाउट निकालना है, और पता किसके अबाउट है? ये एक एक्सिस, दो एक्सिस और तीन एक्सिस। तो इनके अबाउट मैंने डिस्टेंस पता कर ली। अगर ये मेरा वन वन है तो एक ये एक्सिस जा रही है, एक ये जा रही है और एक ये जा रही है। ठीक है, इनके बीच में डिस्टेंस कितनी हो जाएगी? ये हो जाएगी हमारी वाई वन, वाई टू और वाई थ्री। ये डिस्टेंस कैसे निकालेंगे बताओ? इसको निकालने के लिए सबसे पहले ये देखेंगे, ये डिस्टेंस कितनी है? ट्वेंटी। ये डिस्टेंस कितनी है? हंड्रेड। तो ये टोटल कितना हो गया, यहाँ तक कितना हो गया? ये हो गया वन ट्वेंटी। अब ये टोटल कितना था? ट्वेंटी, पर ये इसके सेंटर से निकल रही है, सेंट्रोइडल एक्सिस, तो ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी? टेन। तो वाई वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी? One twenty plus ten, one thirty. Clear? देखो ये हो गई वन थर्टी, हो गई वन थर्टी। ठीक है, ये हो गई हमारी वन थर्टी। अब हम किसकी निकालेंगे डिस्टेंस? दूसरे वाले की। दूसरा वाला कहाँ है? ये, ये रहा, ये डिस्टेंस किससे निकालना है? इस एक्सिस से निकालना है। तो क्या डिस्टेंस होगी? ये डिस्टेंस कितनी होगी बताओ?
ये तो हो गई ट्वेंटी, है ना, ये तो हो गई ट्वेंटी, और ये टोटल कितना है हंड्रेड, हंड्रेड का सेंटर कितना हो जाएगा फिफ्टी, तो फिफ्टी और ये ट्वेंटी, तो टोटल डिस्टेंस कितनी हो जाएगी सेवेंटी। देखें कितनी आ रही है, ये देखें सेवेंटी, है ना, ई एफ जी एच का। अब तीसरा क्या है, जे के एल एम। अब तीसरा है जे के एल एम। जे के एल एम वाला तो सिंपल है, क्यों? क्योंकि इसमें ये एक्सिस है हमारी, है ना, और ये इन दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, ट्वेंटी का आधा यानी कि टेन, सॉरी ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, ये ट्वेंटी और ये टेन। क्लियर है? देखो ये आ गई हमारी डिस्टेंस टेन। ये तो हो गया हमारा दूसरा टेबल का कॉलम। अब हमारा आता है तीसरा कॉलम। तीसरे में सिंपल है, ए वाई। ए वाई क्या है, ये ए है और ये वाई है, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई करो और यहाँ पे लिख दो। ये देखो थर्टीन इंटू टू कितना हो गया, ट्वेंटी सिक्स, और एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, तो ये उसकी वैल्यू आ गई, ए वाई की वैल्यू आ गई। फिर किसकी वैल्यू आने है, इसकी टू थाउजेंड मल्टीप्लाइड बाई सेवेंटी, ये कितना हो जाएगा, टू सेवन जा फोर्टीन, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, ये वैल्यू आ गई इसके लिए। अब जे के एल एम की बात करता हूँ मैं, अगर जे के एल एम के लिए four thousand multiplied by ten is equal to forty thousand. Clear है? ये हो गई हमारी एक ए वाई। अब हमको क्या निकालना है, A Y square. A Y square मतलब क्या कि इसके अंदर इसका स्क्वायर करके यहाँ लिख देना, यानी वन थर्टी का पहले स्क्वायर करो, उसमें टू थाउजेंड का मल्टीप्लाई करो, तो ये वैल्यू आएगी। ठीक है, जैसे ये वन थर्टी, ठीक है, तो ये वैल्यू आपकी आ जाएगी। इसको कैलकुलेटर में आप लोग सॉल्व कर लेना, मैंने यहाँ पे लिख दिया है सॉल्व करने के बाद। उसी प्रकार से टू थाउजेंड मल्टीप्लाइड बाय सेवेंटी का स्क्वायर, तो ये हो गया हमारा ए वाई स्क्वायर, यही है वैल्यू। ठीक, तो ये वैल्यू आ जाएगी ये, है ना, सेवन सेवन जो forty nine, forty nine into two हो जाएगा आपका नाइन्टी एट। क्लियर है? उसी प्रकार से फोर थाउजेंड मल्टीप्लाइड बाई टेन का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा फोर्टी फोर हंड्रेड थाउज़ेंड, ठीक है? ए वाई स्क्वायर निकाल लिया। अब आखिरी में लिखना है आई सेल्फ। आई सेल्फ का मतलब क्या है? उनको पता है आई सेल्फ क्या होगा? B D cube by twelve, ये फॉर्मूला है। अभी हमने पिछली बार एक क्वेश्चन किया था, उसका ये फॉर्मूला है I is equal to B D cube by twelve, है ना? तो बी में डी कौन सा होता है? अगर ये मेरा रेक्टेंगल है, क्लियर, और इस एक्सिस के अबाउट निकालना है, तो क्यूब किसका होगा? जिसको काट रहे हैं, है ना? अगर हम इसको काट रहे हैं, मान लो अगर हम ये वाली चीज़ को काट रहे हैं, ये वाली एक्सिस को, तो इसका क्यूब करना है, ठीक। और मान लो मैंने बड़ा रेक्टेंगल बनाया, लंबा वाला, है ना, और अब इसमें मैं मान लो, जैसे मान लो कि ये हमारा आई है, ये हमारा एक सेक्शन है, ये हमारा दूसरा सेक्शन है, और ये हमारा तीसरा सेक्शन है, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, सिंपल इस ये वाली एक्सिस है ना, इस एक्सिस के अबाउट निकालना है, दूसरा इस एक्सिस के अबाउट, और तीसरा इस एक्सिस के अबाउट। ये क्या है? ये है आई सेल्फ, ये होगा B D cube by twelve. तो क्यूब किसका करना है? ये सरफेस का, इसका और इसका, है ना। तो याद करो ये कितनी वैल्यू दी है आपको, ये वैल्यू दी है आपको ट्वेंटी, है ना, ये वैल्यू दी है आपको हंड्रेड और ये वैल्यू दी है आपको ट्वेंटी। ये वैल्यू कितनी है? हंड्रेड, ये तो ये विड्थ कितनी है? ट्वेंटी, और ये विड्थ कितनी है? टू हंड्रेड, ठीक। तो अब आई सेल्फ निकालना है तो सबसे पहले वन का निकालेंगे, ये ए बी सी डी वाले का, ए बी सी और डी वाले का। तो क्यूब किसका करना है? क्यूब किसका करना है हमको? I one का, ठीक है। हंड्रेड मल्टीप्लाइड बाय ट्वेंटी का cube divided by twelve. I two की वैल्यू कितनी आएगी? आई टू की वैल्यू कितनी आएगी? ये आई टू जो आएगी इसकी वैल्यू आएगी ट्वेंटी इंटू हंड्रेड का क्यूब। हंड्रेड का क्यूब क्यों क्या? क्योंकि ये वाली एक्सिस के अबाउट निकालना, जिस एक्सिस के अबाउट निकालना उसका क्यूब डिवाइडेड बाय ट्वेल्व। और I three की वैल्यू कितनी आएगी? I three की वैल्यू आएगी टू हंड्रेड मल्टीप्लाइड बाय ट्वेंटी का क्यूब डिवाइडेड बाय ट्वेल्व। और सबकी यूनिट कितनी आएगी? मिलीमीटर की पावर फोर, ठीक। तो ये देखो, ये मैंने निकाला ट्रिपल सिक्स सेवन। इसमें क्या किया है देखो आप, ये रहा हमारा यहाँ पे, क्लियर है। ट्वेंटी हंड्रेड किसके अबाउट निकालना है, इसके अबाउट। तो I one की वैल्यू कितनी हो जाएगी, हंड्रेड मल्टीप्लाइड बाय ट्वेंटी का क्यूब डिवाइडेड बाय ट्वेल्व। इसको आप कैलकुलेटर में सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, वहाँ लिख देना टेबल में। दूसरा आई टू, आई टू की वैल्यू कितनी आएगी, ये इस एक्सिस को काट रही है, यानी क्यूब किसका करना है, हंड्रेड का, ठीक है। तो ट्वेंटी इंटू हंड्रेड का क्यूब डिवाइडेड बाय ट्वेल्व। इसी प्रकार से ये, ये वाली हमारी एक्सिस है, तो I three में टू हंड्रेड मल्टीप्लाइड बाय ट्वेंटी का क्यूब डिवाइडेड बाय ट्वेल्व, ये आ गया हमारा, ठीक है, वन टू और थ्री। अब यहाँ पे इनको हमको टोटल कर लेना है, तो total area A one plus A two plus A three, इसकी वैल्यू आ गई ये। उसी प्रकार से ए वाई को जोड़ देना है, A Y, A one Y one plus A two Y two plus A three Y three, ये आ जाएगी वैल्यू। और A one Y one square plus A two Y two square plus A three Y three square, इसकी वैल्यू आ जाएगी ये। क्लियर है। तो अब हमारा जो Moment of Inertia निकालना है उसका फॉर्मूला कुछ ये है। Moment of Inertia का फॉर्मूला बनेगा moment of inertia about one one, ये निकलेगा I self का summation plus summation of A Y square, ठीक है। तो I one one के अबाउट हमारा जो समेशन निकलेगा वो कितना निकलेगा, ये, ये वैल्यू है, देखो इसको थोड़ा सा ऊपर करता हूँ, ऐसा इसको छोटा कर देता हूँ, ठीक है, तब दिखेगा। ये फॉर्मूला आप लोग याद कर लेना, I self summation of I self plus summation of A Y square. तो समेशन ऑफ I self कितना हो जाएगा, ये वन एट, ये मैंने क्या करा, तीनों आई को जोड़ लिया, यानी I one plus I two plus I three को जोड़ लिया, और फिर summation of A Y square, यानी इसको, इसको और इसको जोड़ लिया। तो ये पैरेलल एक्सिस थ्योरम का फॉर्मूले से आया है, ठीक है ना। इनको जोड़ लिया तो ये हमारा moment of inertia about axis one one आ गया है, ठीक है। ये तो हो गया आपका एक आंसर। अब आपको अगली चीज़ क्या निकालना है, distance of centroidal axis from one one. आपको ये पता करना है कि असल में वो जो हमारी एक्सिस है, है ना, कौन सी एक्सिस, हम्म, जैसे ये हमारा एक, ये दो और ये तीन, ठीक है ना। अब इसमें क्या हो रहा था कि हमारी जो एक्सिस है एक्चुअली में जो सेंट्रोइडल एक्सिस है वो क्या हो रही थी, जरा नीचे आ गई थी, है ना? ये इसका सेंटर से थोड़ी सी नीचे आ गई थी। तो अब हमको इस डिस्टेंस को पता करना है, ये डिस्टेंस कितनी है, वन वन से वाई बार पता करना है। तो वाई बार का फॉर्मूला हमने पढ़ा था, वो था summation of A Y divided by summation of A. तो ए वाई क्या होगा, ये इसका, इसका और इसका, तीनों का ए वाई को जोड़ लो और उसके समेशन ऑफ टोटल एरिया से डिवाइड कर दो, तो हमको वाई बार मिल जाता था। ये हमने सेंट्रॉइड की जब numerical सॉल्व किया था वहाँ पे सीखा था। तो ये फॉर्मूला हमने यहाँ लगा दिया। ये देखो क्या लगाया, Y bar is equal to summation of A Y. Summation of A Y का है, ये निकाला ऊपर, ये देखो समेशन ऑफ ए वाई, तो A one Y one plus A two Y two plus A three Y three, ये वैल्यू आ गई समेशन ऑफ ए वाई की। और समेशन ऑफ एरिया, तीनों के एरिया को जोड़ दिया, यहाँ से हमको वाई बार मिल गया। वाई बार की वैल्यू कितनी आ गई, ये आ गई 55 मिलीमीटर। तो ये इस प्रकार से आपका जो moment of inertia का कंप्लीट numerical है ये सॉल्व होता है। ठीक है, अब आप लोगों को क्या करना है, ये देखो, अब ये तो हमने क्या निकाल लिया है, ये हमारा काम हो गया कि हमने निकाल लिया है moment of inertia about axis one one. अब आपसे कोई पूछे कि नहीं हमको तो ये वाली जो एक्सिस है, टोटल एक्सिस जो आ रही थी ना, जिसकी यहाँ से डिस्टेंस कितनी आई थी वाई बार, तो ये वाली एक्सिस के अबाउट निकालो। तो ये वाली एक्सिस के अबाउट निकालना सिंपल है, parallel axis theorem, I self plus A Y bar का स्क्वायर। क्लियर है? तो अब इसका फॉर्मूला हमने क्या लगाया, यहाँ पे लगाया। देखो ये इसके आगे का क्वेश्चन है। अगर आपसे क्वेश्चन में पूछे कि अबाउट इट्स सेंट्रोइडल एक्सिस निकालना है, तो आपको फिर ये तीसरा काम भी करना पड़ेगा, I one one is equal to I X plus ये फॉर्मूला होता है। तो आपको सेंट्रोइडल एक्सिस, ये पैरेलल एक्सिस थ्योरम है, है ना, यानी आई एक्सिस क्या है, सेंट्रोइडल एक्सिस। क्लियर है? तो सेंट्रोइडल एक्सिस में आप summation of A Y bar कर देते थे तो आपको I one one मिल जाता था। अब आपको उल्टा करना है, तो उल्टा करने के लिए क्या करेंगे, इसको आप ले जाएँगे यहाँ पे और इसको ले आएँगे यहाँ पे। तो जब इसको आप, मतलब असल में आपने क्या करा है कि ये जो समय ए वाई बार है इसको इसमें से माइनस कर देंगे, तो ये हो जाएगा माइनस यहाँ पे, तो ये वैल्यू आ जाएगी आपको, इसमें से इसको माइनस कर देना है, तो ये आपका सेंट्रोइडल एक्सिस के अबाउट moment of inertia की वैल्यू आ जाएगी। क्लियर है?
ये हो जाएगा आपका आंसर। तो आपने सेंट्रोइडल एक्सिस के अबाउट Moment of Inertia एक कंपोजिट सेक्शन का निकालना सीख लिया है, है ना। अब आपको क्या करना है, आपको कुछ असाइनमेंट दे रहा हूँ मैं। ये जो तीन क्वेश्चन है, ये तीन क्वेश्चन आप सभी को सॉल्व करना है, ए, बी और सी। ये जो है यहाँ पे ये टी सेक्शन है, ये एल सेक्शन है और ये I-Section है, ठीक है। तो स्टेप्स आप सभी को मालूम है। आपको क्या करना है, Moment of Inertia निकालना है किसके अबाउट, अबाउट सेंट्रोइड एक्सिस। तो सेंट्रोइड एक्सिस क्या होगी, जैसे ये अगर हमारा सिमेट्रिकल सेक्शन है, सिमेट्रिकल सेक्शन की सेंट्रोइड सिमेट्रिकल सेंटर इसके सेंटर पे होगा, है ना। तो ये एक एक्सिस और ये दूसरी एक्सिस, लेकिन जो मेन सेंट्रोइडल एक्सिस आएगी इस कंपोजिट सेक्शन की, है ना, वो होगी थोड़ी सी ऊपर, ठीक है, वो होगी थोड़ी सी ऊपर यहाँ पे। तो axis number one, axis number two और ये होगी हमारी मेन सेंट्रोइड एक्सिस। तो ये जो एक्सिस है ना, इसके अबाउट आपको Moment of Inertia निकालना है। ये हमारी फाइनल एक्सिस है। तो आप लोगों को प्रक्रिया पता है क्या करना है। सबसे पहले टेबल बनाना है, है ना। टेबल में कैसी टेबल है वो मैंने टेबल ऊपर दिखा दिया आपको। ये देखो, ये टेबल बनाओ इस प्रकार से, उसके बाद में ये फॉर्मूला की वैल्यू रखो और यहाँ पे फिर इस प्रकार से इसको सॉल्व करो तो आपको आंसर आ जाएगा। ये तीनों को आपको सॉल्व करके ये असाइनमेंट सबमिट करना है, ठीक है। चलिए, तो ये हमारा कोर्स आउटलाइन जो है, अब इसके साथ में हमारा कोर्स आउटकम नंबर वन पूरा ख़त्म हुआ, Moment of Inertia finish हो गया है, है ना। अब हमारा बचेगा elasticity and related concepts of stress and strain, फिर इसके बाद पढ़ेंगे सिफ्ट डी बी एम डी, फिर इसके बाद बेंडिंग स्ट्रेस शीयर स्ट्रेस, फिर कॉलम एंड ट्रसेस। ओके, चलिए, सो ये आपका असाइनमेंट है, इसको आपको सॉल्व करना है। तो आपको मैंने सारे असाइनमेंट जो भी इस पीडीएफ में दिए हुए हैं वो सारे असाइनमेंट मुझे सबमिट करना है, ठीक। चलिए, ये रेफरेंसेस एंड फर्दर रीडिंग है। Thank you.